कितने लोग डायरी बनाएंगे आज से, बताओ जल्दी। वेरी गुड। जिन्होंने Happy teacher's day लिखा है उनकी डायरी मैं विद स्क्रीनशॉट मंगाऊंगी। मैं असली काम दे दिया अब, Happy teacher's day आज की डेट लिख के और आज से पूरे महीने की डायरी, पूरे महीने की डायरी, कब क्या खाया, कब ये दरवाजा खुला, मोटापे का दरवाजा क्या है, कितना सही है, खुद से प्यार करना आ रहा है, कितने लोगों को आ रहा है जिन्हें पता चला है खुद का मतलब कि मैं खाली शरीर नहीं हूं, मैं motapa नहीं हूं। बात समझ रहे हो? सिर्फ यही तो है दरवाजा डालने का, इसी को तो संभालना है, यही तो है दरवाजा, या कहीं और से। इसी दरवाजे को जिसने संभाल लिया उसका जो एक्सपीरियंस हो गया, भूलोगे नहीं कभी। पतला छरहरी बॉडी क्या होती है, कैसे बीमारियों से मुक्ति होती है, कैसे मन में उत्साह रहता है। हम्म, तो आज से वो लोग डायरी बनाएंगे और आप देखोगे जब ये डायरी आपको पता लगेगा मेरे पास आनी है तो कैसे तुम गलत खा के लिख लोगे। अगर एक चम्मच नमकीन की फंकी भी मारी तो वो भी लिखना है, उसको तो हम गिनते ही नहीं है। हाँ, सतनाम जी के चेहरे पे कितनी हंसी आई, जो फंक, जिनकी फंकी लगती है वो पता लग रहा है। हम्म, मीनाक्षी, होता है कभी ऐसा? कभी कभी हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन आज इतना कॉन्स्टिपेशन बढ़ गया है, जिसको देखो कॉन्स्टिपेशन, और कॉन्स्टिपेशन होगा तो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होगी, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होगी तो गठिया रोग उसी से कनेक्टेड है, हाथ पैरों में आपके दर्द रहेगा ही रहेगा। तो उसका सिंपल सा तरीका, छोड़ा, रिलैक्स। ये है हमारी दूसरी एक्सरसाइज।
सुख से मुर्शिद हो रही हो बसर, दर्द तेरे
की की उसको न खबर,
दर्द तेरे
की उसको न खबर, ऐसा अंधेर हो नहीं सकता, ऐसा अंधेर हो नहीं सकता,
उसका दीदार हो
नहीं सकता, उसका दीदार हो सकता।
तू अगर खुद को खो नहीं सकता।
ओम गुरुवे। बचपन से तो हमने सुना है कि प्रेम गली अति सांकरी जिसमें दो न समाए, लेकिन दो दो क्या, यहाँ तो गिनती नहीं है कौन कौन समाया है भीतर। खुद पे नजर रखनी होगी। Antas यानी भीतर, तुम्हारे भीतर क्या जा रहा है। हम्म, अभी Happy teacher's day का मतलब तो बता दूं। अरे हैप्पी तो तभी होगा ना जब बात को सुनोगे। Happy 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 बनाना है ना सब कुछ, तो बात को तो सुनिए पहले। कब बनेगा हैप्पी? बाबा जी ने कहा अभी जितना जितना खुद में स्थित, स्थिर, स्थित एंड स्थिर, उतना ज्यादा तुम्हारी एनर्जी एक्सपैंड होगी। पहले खुद से प्यार करना होगा। खुद से प्यार करना आ रहा है? कितने लोगों को आ रहा है जिन्हें पता चला है खुद का मतलब? Happy teacher's day कहना बहुत भारी पड़ जाएगा आपको अगर बात बता दी। बता दूं या नहीं बताऊं? किस किस ने लिखा है Happy teacher's day? उनके लिए और भारी पड़ेगा, उनके लिए और भारी पड़ेगा। Happy teacher's day बनाना है, सेलिब्रेट करना है Happy teacher's day, बताऊं तो फिर विवेक कैसे जागृत होगा? जैसे जैसे हम अपने दोषों को देखेंगे, ये थोड़ा शास्त्रीय शब्द है, जैसे जैसे हम अपने झूठ को पकड़ेंगे हमारी योग्यता बढ़ती चली जाएगी। थोड़ा भारी हो गया तुम्हारे लिए। एमए में एडमिशन के लिए बीए की डिग्री चाहिए ना, बीए में एडमिशन लेने के लिए ट्वेल्थ की डिग्री चाहिए ना, पता है ना डिग्री का? तो Antas की योग्यता के लिए क्या चाहिए? जैसे जैसे अपने दो, फिर से फिर हैप्पी टीचर्स, अरे बात तो पूरी सुन लो। तो Happy teacher's day के लिए अपने दोष पकड़ में आ रहे हैं, बताओ। जैसे जैसे आपके दोष आपको नजर आने लगेंगे, जीवन ऊपर उठेगा, योग्यता बढ़ेगी। किसकी? Antas की योग्यता। उस योग्यता का परिणाम क्या होगा? जो बात कही जा रही है वो ध्यान से सुन पाओगे, लेकिन खाली सुनने से तो काम ना चलेगा। सुनते सुनते Happy teacher's day आचरण में उतर जाए, उस दिन Happy teacher's day होगा।
आचरण में तो अभी उतरी नहीं है। कुछ लोगों को छोड़ के कुछ तो सामने दिखाई दे रहे हैं, हंसते खेलते चेहरे, दस किलो, पंद्रह किलो, बीस किलो, जो भी इस यात्रा पर है काफी चेहरे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन कई लोगों का है कि दो किलो जाना मुश्किल लग रहा है। क्यों? क्यों? पकड़ में नहीं आ रहा अपना झूठ। और फिर हम लिखे Happy teacher's day, झूठ पकड़ में नहीं आ रहा और हम लिखे Happy teacher's day, अपने साथ नाइंसाफी हो जाएगी। बहुत जी लिया, बहुत जी लिया अपने आप को इग्नोर करके, अब ऐसे ही जीना है क्या? बताइए, ऐसे ही जीना है तो बताओ। तो आज से क्या करेंगे फिर, करना क्या है? भादो और सावन दो महीने होते हैं, सर्दी में वजन कम नहीं होगा। आज से, आज की डेट डाल के, क्या डेट है आज? पांच प्यारे, पांच इंद्रियां, समझते ना? पांच, पांच इंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां। तो आज से फिफ्थ सितंबर एक डायरी बनाओगे। जिन्होंने Happy teacher's day लिखा है उनकी तो डायरी में पूरी वो स्क्रीनशॉट लेके भेजना पड़ेगा आपको।